अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my channel, मैं रुबीना और आज की वीडियो में मैं आप लोग के साथ सूप की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, पालक का सूप। वैसे मैंने बहुत सारे सूप की रेसिपी शेयर कर रखी है। अभी जैसे विंटर डाइट डाली थी तो उसमें बताया था कि आप डिनर में सूप ले सकते हो, तो अलग अलग टाइप का आप सूप बना के ले सकते हो, क्योंकि एक ही तरीके का आप बना के खाओगे तो बोर हो जाओगे एक दो दिन में ही। तो वैसे तेरह या चौदह तरह का सूप मेरे चैनल पे है, नीचे लिंक डालूंगी, आप लोग चेक करना। और बाकी सूप आप लोग लेके देखो पंद्रह दिन, आपको खुद ही आपकी बॉडी में फ़र्क दिखेगा। चलो इसको बना लेते हैं। इसमें बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है, उसके बाद दो दो लौंग डाल दिया है, इसमें थोड़ा सा एक छोटा सा तेज़पत्ता डाल दिया है, दो चार लौंग काली मिर्च डाल दी है, थोड़ा सा एक दो चुटकी ज़ीरा डाल दिया है। बहुत ज़्यादा मसाले मत डाल दीजिएगा वरना फिर टेस्ट कड़वा हो जाता है। मसालों का बहुत ज़्यादा फ्लेवर जब आ जाता है ना तो टेस्ट बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। बस उसके बाद इसमें मैंने आधी प्याज ली है, लहसुन अदरक ले लिया है। लहसुन की कलियाँ तीन चार है, अदरक है। और लहसुन अदरक का फ्लेवर मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, मैं इसलिए थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा डालती हूँ। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो, कम डालना चाहो कम डाल दो, थोड़ा ज़्यादा डालना चाहो तो डाल ज़्यादा डाल सकते हो। वैसे भी सर्दी है तो अदरक अदरक थोड़ा ज़्यादा लोगे तो गर्म आपकी बॉडी वैसे ही गर्म रहेगी। बस उसके बाद इसमें एक टमाटर डाल दिया है काट के। उसके बाद इसको थोड़ा सा पका लेंगे। अगर इसको ऑयल फ्री आप बनाना चाह रहे हो तो सारी चीज़ें एक साथ डाल दो, थोड़ा पानी डाल दो, ढक दो, एक दो बॉयल आने तक इसको उबाल लो। उसके बाद फिर इसकी प्यूरी बनाओ। लेकिन वो ऑयल खाना भी ज़रूरी है, जैसे कि मैं हर वीडियो में बताती हूँ। आप डाइट भी कर रहे हो तो ऐसा नहीं है कि एकदम ऑयल को बाइकआउट करना है, नहीं, आपको ऑयल भी खाना है, हर चीज़ खानी है, लेकिन उसको हिसाब से, इसको तल के नहीं कि आप तैर तैर जैसे तरी तैरती है उस तरीके का नहीं, लेकिन थोड़ा बहुत आपको खाना ज़रूरी होता है, क्योंकि हाजमे के लिए भी ज़रूरी होता है, डाइजेस्ट के लिए भी हर चीज़ ज़रूरी होती है। बस उसके बाद मैंने एक मुट्ठी इसमें भर के पा, पालक जैसे डाल दिया है। ब्लांच किया हुआ पालक है तो इसलिए मैं इसको डायरेक्ट जैसे ब्लांच करके डालनी तो ज़्यादा नहीं पकाऊंगी, लेकिन अगर आप कच्चा डाल रहे हो तो बहुत अच्छे से धुल लेना, बहुत ज़्यादा मिट्टी उट्टी आती है ना, तो इसको तब इसमें डाल देना। उसके बाद थोड़ा सा नमक डाल दिया है। नमक वही रात में मैं जैसे सेंधा नमक या पिंक सॉल्ट ही यूज़ करती हूँ, तो वही मैंने डाल दिया है। एक हरी मिर्च डाल दी है। उसके बाद इसको थोड़ा सा पका लेंगे, ज़्यादा मुझे पकाने की ज़रूरत नहीं क्योंकि पका हुआ है ही सब कुछ, तो एक मिनट पकाऊंगी, उसके बाद इसका प्यूरी बना लेंगे। लेकिन अगर आप पत्ते ऐसे डाल रहे हैं तो एक दो मिनट दो मिनट तो आपको पकाना पड़ेगा, उसके बाद इसकी प्यूरी बना सकते हैं आप। बस देखिए मैंने ज़्यादा नहीं पकाया है। अब इसको बंद कर देंगे गैस। उसके बाद इसको ठंडा करके इसकी प्यूरी बना लेंगे और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, तो आप लोग ज़रूर ट्राई करना और मुझे बताना ज़रूर कमेंट करके कि आपको कैसा बना। जी बहुत लोग मुझे कमेंट करते हैं कि आज मैंने ये चीज़ ट्राई की रही, बहुत अच्छी बनी, तो मुझे बहुत खुशी होती है सुन के, बहुत अच्छा लगता है। जैसे वैसे भी मेरा बना हुआ खाना भी कोई खाता है ना तो बहुत जिस तारीफ़ करते हैं लोग तो अच्छा लगता है, तो आप लोग भी कमेंट करके मुझे बताना। बस इसकी प्यूरी बना के मैंने उसी कढ़ाई में डाल दिया है। उसके बाद गैस जला देंगे। थोड़ा सा मैंने पानी डाल दिया। पानी मैं अपने हिसाब से डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा, गाढ़ा जैसे पतला गाढ़ा जैसे भी आप खाना चाहते हो। मैं थोड़ा पतला खाती हूँ तो मुझे पतला अच्छा लगता है। बस इसके बाद पानी डाल के इसको एक बॉयल आने तक ही पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाना क्योंकि सब कुछ पका हुआ है और पालक को बहुत ज़्यादा नहीं पका, कोई भी सब्ज़ी बहुत ज़्यादा नहीं पकानी चाहिए। तो और वैसे भी कलर भी बड़ा अलग सा डार्क हो जाता है और टेस्ट भी थोड़ा कड़वा हो जाता है, तो इसलिए थोड़ा एक बॉयल आने तक पकाएंगे। इसके बाद मैं इसमें लो फैट मिल्क डाल रही हूँ दो तीन चम्मच, इससे थोड़ा सा क्रीमी टेक्सचर आ जाता है और टेस्ट भी अच्छा हो जाता है। लेकिन अगर आपके पास कोकोनट मिल्क है तो वो डालिएगा, उससे और अच्छा टेस्ट आता है। कोई भी करी आप बनाते हो ना तो कोकोनट मिल्क डाल के देखो, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अभी है नहीं मेरे पास, मैं ज़रूर बनाती हूँ। जैसे मैं वही नारियल जो आता है उसको पीस के उसको डाल देती हूँ, तो कोकोनट मिल्क तो वही होता है, लेकिन जैसे हाथ के हाथ ही पीसना डाल देना, लेकिन अभी नहीं था तो मैंने यही वाला लो फैट मिल्क ही डाल दिया है। उसके बाद थोड़ा सा इसमें ग्रेट करके पनीर डाल दिया है। ग्रेट करके पनीर डालने से टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है और लेना भी चाहिए, तो आप भी इसमें डाल के देखना। उसके बाद इसको सर्व कर लेंगे, बहुत ही टेस्टी बनता है, ज़रूर बनाना। उसके बाद इसमें ऊपर से थोड़ा सा मैंने ग्रेट करके पनीर और डाल दिया है और थोड़ा सा ब्लैक पेपर ऊपर से डाल देंगे। आपका सूप तैयार है। आप हरा धनिया भी डाल के ले सकते हो। मैं हरा धनिया जैसे कि हर चीज़ में डालती हूँ, मुझे फ्लेवर बहुत पसंद है, तो आप इसमें हरा धनिया भी डाल देना। बस आपका सूप तैयार हो जाएगा और बहुत जल्दी बन जाता है। देखो पाँच मिनट भी नहीं लगता है, आपका सूप बन के तैयार हो जाता है। तो आप डाइट कर रहे हो तो अपने लिए पाँच सात मिनट दस मिनट तो निकाल ही सकते हो। चलो आप लोग बनाना, बताना कैसी लगी वीडियो, रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताना, और अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मैं कहती नहीं हूँ इसलिए आप लोग करते नहीं हो, तो कर दिया करो। मैं अगली वीडियो में आप लोगों से मिलती हूँ। अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।